नमस्कार, Light of Nation News में आपका स्वागत है, मैं मलिका शर्मा और अभी हम मनाली के विंटर कार्नेवल में मौझूद है जो कि कल से शुरू होने वाला है और यहां के SDM और कुलू के DC ने यहां का जाइजा लिया और कोविट के नियोमो को भी की पालना करने के लिए यहां के लोगों को जागरुप किया अभी हम मौझूद है, यहां स्टॉल्स लगे है लोकल डैली के सीज के, जैसे कि यहां महीला, मंडल्स और काफी सहायता समूख के स्टॉल्स लगते हैं और अभी हम मौझूद है वृद आश्रम के स्टॉल पे, तो चलिए इन से जानकारी लेते हैं सहारा वृद आश्रम मनाली से हमारे साथ है, अनीता मैम मैम, यहां पे जैसे कि आपने स्टॉल लगाया, अभी तो जैसे विंटर कार्निवल शुरू भी नहीं हुआ और यहां के लोगों में इतना उत्सा है, आप उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? मैडम, फर्स डे हमने इतना उत्सा देखा कि अभी विंटर कार्निवल तो कल स्टार्ट होगा, लेकिन आज भी हमारे यहां स्टॉल में काफी रश है, हम लोग जो सहारा वृद आश्रम से हैं, उसके लिए चैरेटी करने हैं, इसमें हम लोगों ने मक्की की रोटी, सरसों क साग और साथ में हमारे यहां पे सिड्डू बनाए हैं, जो जिसमें हमने ड्राइफ रूट की स्टफिंग की है, और दाल बड़ा बनाया है, साथ में हम लोगों ने कचौरी भी बनाई है, मैम, यहां पे सबसे ज़्यादा क्या खाना पसंद कर रहे हैं? मैम, मैम, यहां पे सबसे ज़्यादा हम लोग कहते थे कि जी, अब मकmm की की रोटी सरसों का साग कोई भी निखाते हैं, लेकिन यहां पे आके हमारे स्टॉल में, तो हमारे खुद के लोकल लोग भी और बाहर से टूरिस्ट आये हुए हूए, वो भी जो है, मक्की की रोटी मनें लोग बताया कि हमारे जहां पे क्या एका यह कि आर छ रहे हैं और मकीन चाएं यह सब जो यहां की लोकल डेलिकेसी है यह सब यहां पर आपको मिल सकती है जैसा कि देखा जा सकता है यहां पर मूमोज भी मिल रहे हैं इसे फ्राइ किया जा रहा है वैसे इसे स्टीम करके खाते हैं परियर्टक है वो भी हां का लुफ्त उठा रहे है चलिए इन से मिलते हैं हेलो सर आपका नाम मेरा नाम गोविंधाकूर कहां से आया मैं पंजाब से डिस्टिक फदेगर साहिब से और आपके क्या डिश ट्राइ की यहां की लोकल अभी जस्ट मोमोज ट्राइ किये थे आपके आपको पता है यहां कल बिंटर कार्निवल स्टाट होने वाला है उसका काफी अच्छा फंक्शन होता है नहीं सुना है पर आज निकलने का प्रोग्राम था तो वह देख के जाएंगे अभी कल निकलेंगे अग्यां जैसा कि सब कर यहां 31st का इवेंट था तो उसको चाहेंगे अग्या जाहेंगे परियेटकों को और जो यहां ट्राफिक लग गया था इतना उसके बारे में क्या कहेंगे मैं बताना चाहेंगे रहीबाद 31st की तो यहां पर माल रोड में भारी रजतदाद में टूरिस्ट देखे गे और बहुत ही जादा मातरा में यहां पर प्रेटक देखने को मिले और बहुत ही ज्यादा लुट को उठा रहे थे और बहुत ही ज्यादा क्रोड थी मिनाली में और रही बात ट्रेफिक की तो ट्रेफिक के चलते भी यहां पे भारी जाम देखने को मिला तोरीस्ट बहारी मातरा में दूर दूर से आये थे और ट्रपिक होना ही था नियूर को मिलाने, आपको पता ही है कि मिनाली एक काफी अच्छा टूरिस्ट प्लेस है, इसकी दृष्टी से यहाँ पे बहारी मातरा में टूरिस्ट देखा गया, जी यही कहना चाहेंगे